जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, अश्विन माह की अमावस्या को लगने जा रहा है साल का आखिरी सूर्य ग्रहण। दोस्तों, साल का आखिरी सूर्य ग्रहण 14 october 2023 दिन शनिवार को लगने जा रहा है। ये ग्रहण बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये वलयाकार सूर्य ग्रहण है, तो ऐसे में ये आपके जीवन को भी किसी न किसी प्रकार से प्रभावित जरूर करेगा। तो अगर आप इस ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचना चाहते हैं तो आपको ग्रहण के समय के बारे में सटीक जानकारी होनी चाहिए कि ये सूर्य ग्रहण कितने बजे शुरू होगा और सूर्य ग्रहण का मोक्ष कितने बजे होगा। साथ ही ये सूर्य ग्रहण किन किन देशों में दिखाई देगा, क्या साल का आखिरी सूर्य ग्रहण आपके शहर में दिखाई देगा या नहीं, और इसका सूतक काल लगेगा या नहीं, इसकी भी सटीक जानकारी होनी ज़रूरी है। इसलिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, 14 अक्टूबर को अश्विन अमावस्या के दिन साल का आखिरी सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। वैज्ञानिक रूप से सूर्य ग्रहण एक खगोलीय घटना है, लेकिन ज्योतिष के लिहाज से ये अशुभ घटना माना जाता है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य देवता पीड़ित अवस्था में होते हैं और अशुभ फल देते हैं। ऐसे में इसका असर तमाम राशियों पर भी पड़ता है। आपको बता दूं कि 14 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण कन्या राशि और चित्रा नक्षत्र में लगने जा रहा है। इसलिए इस सूर्य ग्रहण से जो लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे वे हैं कन्या राशि के जातक और चित्रा नक्षत्र के जातक। उन्हें ग्रहण के समय खास सावधानी रखनी चाहिए। आप ग्रहण के समय ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का ध्यान करें, मंत्र जाप करें। और बात करें समय की तो 14 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 14 अक्टूबर की रात आठ बजकर चौंतीस मिनट पर शुरू होगा और ग्रहण का मध्यकाल रात ग्यारह बजकर उनतीस मिनट पर रहेगा और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति देर रात दो बजकर पच्चीस मिनट पर हो जाएगी। इस ग्रहण की कुल अवधि लगभग छः घंटे की रहने वाली है। चलिए अब जानते हैं कि ये सूर्य ग्रहण किन किन देशों में दिखाई देगा। तो दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण उत्तरी दक्षिणी America, Canada, Ireland, Greenland, Guatemala, Mexico, Argentina, Colombia, Cuba, Peru, Uruguay, Antigua, Jamaica, Haiti, Paraguay, Brazil, Dominica, Bahamas, Barbados आदि स्थानों में दिखाई देगा।
हालांकि ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। ये सूर्य ग्रहण भारत के किसी भी स्थान से देखा नहीं जा सकेगा, इसीलिए इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल भी भारत में माना नहीं जाएगा। भारत में ग्रहण से संबंधित कोई भी सूतक, नियम, दान, पुण्य, स्नान आदि मान्य नहीं होंगे। हालांकि ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए भारत में रहने वाले लोगों को सूतक व ग्रहण के नियमों का पालन करने पर पाबंदी नहीं होगी। लेकिन बहुत से लोग हर तरह के ग्रहण के नियमों का पालन करते हैं, तो जो लोग नियमों का पालन करना चाहते हैं तो वह कर सकते हैं, क्योंकि जब ये सूर्य ग्रहण लगेगा तब उस समय भारत में रात होगी और जब भी ग्रहण लगता है तो वातावरण में निगेटिविटी फैल जाती है। तो हो सके तो ऐसे में ग्रहण के समय आप घर से बाहर न निकलें, खासकर गर्भवती महिलाएं, उन्हें अपने गर्भ में ग्रहण की छाया नहीं पड़ने देनी चाहिए। इसलिए भले ही आप भारत में क्यों न रहती हों, लेकिन ग्रहण के समय आप अपने कमरे में ही रहें, घर से बाहर ना जाएं। और जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण प्रत्यक्ष रूप से दिखाई दे रहा है, वहाँ पर रहने वाले लोगों को ग्रहण व सूतक के सभी नियमों का पालन करना जरूरी होगा। जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा, वहाँ पर ग्रहण का सूतक काल सूर्य ग्रहण शुरू होने के ठीक 12 घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा, जो कि ग्रहण के साथ समाप्त होगा। ध्यान रखें कि सूर्य ग्रहण के समय कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। दोस्तों, हम लोग इस विषय में भी बात करेंगे कि ग्रहण के बाद कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जो कि आप दान करके ग्रहण के दुष्प्रभाव से बच सकते हैं। दोस्तों, ग्रहण के दौरान बहुत सारी महत्वपूर्ण सावधानियां भी होती हैं जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए। जैसे कि ग्रहण के दौरान कभी भी आपको खुले स्थान पर जाना नहीं चाहिए और ना ही ग्रहण को खुली आंखों से देखना चाहिए। वहीं ग्रहण के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए और ना ही पानी पीना चाहिए। हालांकि जो लोग बीमार हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जिन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वह लोग भोजन कर सकते हैं और पानी भी पी सकते हैं। बस आप ग्रहण लगने से पहले अपने खाने पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता ज़रूर डाल लें। और ग्रहण के दौरान कभी भी चाकू, कैंची, छुरी, सुई, नेल कटर आदि का प्रयोग ना करें। और ग्रहण के दौरान आपको किसी भी तिराहे या चौराहे पर पड़े किसी भी सिक्के या किसी भी चीज़ को अपने घर नहीं लाना चाहिए। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, ग्रहण के समय आप ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का ध्यान करें, मंत्र जाप करें। आप ग्रहण के समय किसी धार्मिक पुस्तक का पाठ कर सकते हैं। आप सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के मंत्रों का जाप करें। आप सूर्य ग्रहण के समय आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। चलिए अब जान लेते हैं कि सूर्य ग्रहण के बाद आपको कौन-कौन सी वस्तुओं का दान करना चाहिए।
आप सूर्य ग्रहण के बाद लाल या पीली चीज़ों का दान करें, जैसे गेहूं, गुड़, चना, लाल मसूर की दाल, लाल व पीला कपड़ा, लाल फल या इसके अलावा ज़रूरत की किसी भी चीज़ का दान कर सकते हैं। ग्रहण के बाद जूतों का दान करना भी शुभ माना जाता है। ग्रहण के बाद अन्न और वस्त्र का दान भी शुभ फल देता है। साथ ही कुछ पैसों का दान भी जरूर करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।